loksabha chunav 2024 में congress की मुसीबतें कम होने का नाम नहीं ले रही है। जैसे ही loksabha चुनावों की घोषणा हुई तो ईडी के द्वारा कार्रवाई करते हुए congress के खातों को सीज कर दिया गया, जिसके चलते उनको काफी परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। ये तो थी बात देश की। अब बात करते हैं राजस्थान की। राजस्थान में पिछले 10 सालों से एक सीट के लिए तरस रही congress की मुसीबतें यहां पर भी कम नहीं हो रही हैं। इस बार अगर राजनीतिक पंडितों की बात की जाए तो congress कुछ सीटों पर बाजी मार सकती है, तो वहीं कुछ ऐसी सीटें हैं जहां पर congress के खुद के ही उम्मीदवार उनकी चिंताएं बढ़ा रहे हैं। जी हां, हम बात कर रहे हैं Dungarpur Banswara सीट की। देखिए, आपको बता दें कि congress ने इस बार दो जगह से गठबंधन किया। पहला गठबंधन सीकर से किया, जहां से जो माकपा के उम्मीदवार हैं अमराराम, उनको टिकट दिया गया। तो वहीं दूसरा गठबंधन उन्होंने हनुमान बेनीवाल की rlp पार्टी से किया और हनुमान बेनीवाल को नागौर की सीट से गठबंधन के तहत अपना उम्मीदवार वहां नहीं उतारा था। और तीसरी सीट थी Dungarpur Banswara सीट। देखिए, यहां पर लगातार rajkumarroat की पार्टी BAP से गठबंधन की चर्चाएं थी, लेकिन दूसरे चरण के नामांकन के अंतिम दिन तक भी BAP से कोई गठबंधन नहीं हो पाया था, जिसके चलते congress ने सबसे पहले arjunbamaniya का नाम सामने लाए थे कि यहां से Dungarpur Banswara सीट से arjunbamaniya टिकट जो चुनाव है वह लड़ेंगे। लेकिन arjunbamaniya ने अरविंद डामोर का नाम आगे किया और उसके बाद जब नामांकन का समय खत्म होने वाला था, महज 15 मिनट बचे थे, तब आनन फानन में congress ने अरविंद डामोर को जो पार्टी का सिंबल है वह दिया था और उनका नामांकन दाखिल करवाया था। लेकिन congress BAP से गठबंधन की जो अपने प्रयास थे उनको नहीं छोड़ा, वह लगातार rajkumarroat के संपर्क में बने रहे। और जिस दिन नाम वापसी यानी कि बीते दिन नाम वापसी होनी थी, उस दिन BAP से congress का गठबंधन हुआ और congress ने BAP को अपना समर्थन दिया। इस बात की जानकारी Social Media के द्वारा congress के द्वारा दी गई। साथ ही अरविंद डामोर से अपना नाम वापस लेने की भी बात कही गई, लेकिन अरविंद डामोर ने अपना फोन बंद कर लिया और जब तक नाम वापसी का समय खत्म न हुआ तब तक उन्होंने अपना फोन भी चालू नहीं किया। ये तो थे अरविंद डामोर। अब बात कर लेते हैं Bagidaura की जो सीट थी। देखिए, महेंद्रजीत सिंह मालवीय का इस्तीफा देने के बाद Bagidaura की सीट पर विधानसभा के उपचुनाव होने हैं।
अगर bap की बात की जाए तो bap का जो गठबंधन का बिंदु था वो अटका हुआ ही Bagidaura की सीट पर था, क्योंकि bap के rajkumarroat ये चाहते थे कि Bagidaura के उपचुनाव में भी congress bap के साथ गठबंधन करे और वहां पर उनका प्रत्याशी ही चुनाव लड़े, congress अपना प्रत्याशी न उतारे। तो ऐसे में rajkumarroat की इस मांग को मानने के बाद आखिरकार congress ने Dungarpur Banswara loksabha सीट और Bagidaura की विधानसभा उपचुनाव सीट पर अपना प्रत्याशी न उतारते हुए bap को समर्थन देने का फैसला लिया। लेकिन यहां पर भी congress को जो लोहे के चने हैं वह चबाने पड़े, क्योंकि उपचुनाव के जो प्रत्याशी थे उन्होंने भी, अ, अपना फोन स्विच ऑफ कर लिया और जब तक नाम वापसी हुई तब तक उन्होंने अपना फोन ऑन नहीं किया। ऐसे में हालांकि congress ने अरविंद डामोर पर कार्रवाई करते हुए उनको छह साल के लिए congress से निष्कासित कर दिया है, तो वहीं अपने Bagidaura के प्रत्याशी के खिलाफ भी जल्द ही वे कोई बड़ा कदम उठा सकती है। ऐसे में बाड़मेर, नागौर, सीकर, चूरू, यहां पर रोमांचक मुकाबला बना हुआ है। congress यहां खुद को थोड़ा बेहतर स्थिति में देख रही है, तो वहीं अब bap के साथ गठबंधन के बाद congress Dungarpur Banswara में भी खुद को मजबूत स्थिति में देख रही थी, लेकिन अब अरविंद डामोर का नाम वापसी नहीं लेने के चलते Dungarpur Banswara का मुकाबला भी त्रिकोणीय बन चुका है। ऐसे में अब देखना होगा कि क्या congress loksabha chunav 2024 में पिछले 10 सालों से लगातार हार का मुंह देखती आई है, वो क्या इस बार जीत नसीब कर पाएगी, या अरविंद डामोर जिन्होंने, जिनको पार्टी ने निष्कासित तो कर दिया है लेकिन वह congress के सिंबल पर चुनाव लड़ेंगे, तो क्या वो उनके लिए मुसीबत खड़ी कर सकते हैं। आप देखते रहिए the Nagari News की खास पेशकश chunavi nagari। मैं हूं ललित वर्मा।